हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledge humsafar पे। तो फ्रेंड्स, आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं NCERT जो क्लास सिक्स का ज्योग्राफी का है उसे शुरू कर रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो को यदि आप क्लास सिक्स में पढ़ रहे हैं तो आपको तो देखना ही देखना है। इवन जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं यूपीएससी के प्रिपरेशन में या फिर बीपीएससी या फिर उत्तर प्रदेश पीसीएस, राजस्थान पीसीएस या फिर जो भी आप जिस राज्य के हैं उस राज्य के पीसीएस की तैयारी भी करना चाहते हैं या फिर अदर एग्जाम्स जैसे एयरफोर्स, नेवी वगैरह की तैयारी करना चाहते हैं, एसएससी की तैयारी करना चाहते हैं, रेलवे की तैयारी करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्योंकि फ्रेंड्स, अब जो क्वेश्चंस हैं कहीं ना कहीं NCERT से डायरेक्ट पूछे हुए जाते हैं क्वेश्चंस। डायरेक्ट आपका जो क्वेश्चंस होता है वो NCERT से ही उठाया होता है। इवन क्लास सिक्स का NCERT हो, क्लास सेवन का हो, क्लास एट का हो, क्लास नाइन का हो, क्लास टेन का हो, यदि आप सिक्स से लेकर के टेन तक का NCERT अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको कोई भी जॉब में सिलेक्शन लेने में परेशानी नहीं होगी। तो आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं ज्योग्राफी क्लास सिक्स। तो देखिए, इसमें आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे कैसे हम लोग क्लास सिक्स का जो ज्योग्राफी का NCERT है ख़त्म करेंगे, क्या-क्या हम लोग का क्राइटेरिया होगा और कौन-कौन से चीज़ों को हम लोग फॉलो करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, कुल आपके आठ टॉपिक हैं NCERT GeographyClass-6 में। तो इसे हम लोग सोलह लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, यानी कि एक टॉपिक में दो लेक्चर हम लोग को आपको पढ़ाएंगे हम। और इसमें एक लेक्चर में हम लोग अप्रॉक्स सिलेबस कवर करने का प्रयास करेंगे और दूसरे में जो संभावित प्रश्न है, इवन यदि आप क्लास सिक्स के हैं तो आपके एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है, या फिर आप डिफरेंट कॉम्पिटेटिव exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपको कौन-कौन से प्रश्न आने चाहिए, जो कि आपका एक्सरसाइज का जो प्रश्न उसके अलावा भी प्रश्न हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बाकी जो भी क्यूरीज होगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं वहाँ से देख करके और उस पर विचार करूँगा और अगले वीडियो में उसे सुझाने का भी प्रयास करूँगा। तो आप देख लीजिए कि ये कुल आठ टॉपिक है और अप्रॉक्स सोलह लेक्चर में इसे कंप्लीट किया जाएगा। तो आप इस चैनल से जुड़े रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और जो भी कुछ सजेशन आपको देना है आप सजेशन दे सकते हैं। उसी तरह से फ्रेंड्स, जैसे ही क्लास सिक्स का NCERT खत्म होगा तो उधर एक तरफ हम हिस्ट्री भी शुरू कर देंगे क्लास सिक्स का, ठीक है, और क्लास सेवन्थ का ज्योग्राफी भी शुरू कर दिया जाएगा। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए। और ये टॉपिक है और ये बाइलिंगुअल होंगे, ऐसा नहीं है जो हिंदी वाले हिंदी माध्यम का स्टूडेंट है उन्हें भी दिक्कत ना होगी और जो इंग्लिश माध्यम के उन्हें भी दिक्कत ना होगी।
मैं चाहूँगा कि दोनों को अच्छे तरीके से तैयार करूँ ताकि वो आने वाले एग्जामों में अच्छा परफॉर्म कर सके। तो जो क्लास सिक्स का जो NCERT का जो ज्योग्राफी का जो चैप्टर्स हैं वो है पहला earth in the solar system, second है ग्लोब, इसमें लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के बारे में पढ़ना है, फिर मोशन ऑफ the earth यानी कि अर्थ के मोशंस जो रोटेशन और रिवोल्यूशन है उसके बारे में इसमें पढ़ना है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद मैप्स के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी और major domains of the earth इसे भी पढ़ाया जाएगा। उसके बाद major landforms on the earth जैसे आपको माउंटेन्स, हिल्स, वैली, रिफ्ट, इसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। इसके बाद friends our country India, India के बारे में बताई जाएगी कि इंडिया का क्या फिजियोग्राफी है, क्या इसका जियोलॉजिकल हिस्ट्री है, कितना इंडिया का एरिया है, कितना पॉपुलेशन है, यानी इंडिया के बारे में इसमें कवर किया जाएगा। इसके बाद फिर फिर फ्रेंड्स हम लोग इंडिया के क्लाइमेट, इंडिया के वेजिटेशन, इंडिया के वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ेंगे। तो ये है आपका आठ टॉपिक, यही आठ टॉपिक की चर्चा होगी आने वाले सोलह लेक्चर में। तो आप लोग सपोर्ट कीजिए knowledge humsafar यूट्यूब चैनल को और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, thanks for watching this video. जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। साथ ही साथ जो भी कुछ क्यूरी है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपका कमेंट सर्वोपरि है और मैं उसे ज़रूर फॉलो करने का प्रयास करूँगा।